नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में बहुत ही महतोपून जानकारी को लेकर के जिहां आए इंडी से लेकर के चोटी तक कि सभी नसों को खोलने के कुछे कुपायों के बारे में आज हम सभी जानते हैं हमारे कुछ खाना पकाने के आदतों और कुछ अन्य गलत आदतों ने तेजर अफतार दोड़ने वाली इस जीवन की जीवन शैली को बहुत ही बिगार दिया है आजकल बहुत कम उम्र में मनुश्य कई बिमारियों का शिकार बन जाता है उनमें से एक बिमारी नसो की ब्लोकेज संबंधित भी है यह बिमारी आजकल बहुत से लोगों को देखने में मिल रही है नसो की ब्लोकेज के कारण परावा, हाल्ट अटेक या किसी अंग का सुन होन जैसे गंभीर बीमारियों का होने का संभावना बढ़ा रहता है यानि कि परलेसिस भी होता है इसमें एक मूखे यह बीमारी उन लोगों को अधिक देखने के लिए मिलती है जो रोज एक स्थान पर बहुत देर तक बैठे रहते हैं ज्यादा देर तक एक स्थान पर बैठे र करना चाहिए अनार में पाया जा सकता है कि एंटियोक्सिडेंट गुनों से यह भरा हुआ होता है इसलिए नाडियों की धमनियों को यह रोकने से रोक देता है यह रूकती नहीं है इसके अलावा अनार कई तरह के हिल्दी फायदे भी हमारे शरीर को प्रदान करता है इसके आपके नसों में ब्लड सुचारू रूप से प्रवाहित होता रहेगा ओट्स जिहां ओट्स में फायवर भरपूर मात्रा में पाया जाता है जिसकी बदवलत आपका शरीर जो है वो स्वस्त रहता है आप इसको नाश्ते में सामिल करें यह आपके ब्लोक नसों को खोल सब्सक्राइब आखते हैं यह सरीर में बढ़ाया हो तो उसको निहांधरित करता है लासुन जिसकी बदवलत आप बलोक नसों को अपने खुल सकते हैं और अपने आपको स्वस्थ रख सकते हैं यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोन में आप सभी के साथ जुड़ते हैं कोर बहुत ही महतोपूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों